जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, India के तरफ से China के Belt and Road Initiative को दिया गया और एक बड़ा झटका। SCO के मीटिंग के दरमियान China द्वारा भारत को Belt and Road Initiative में जुड़ने का न्योता दिया गया था, लेकिन India इसे तुरंत ही रिफ्यूज करते हुए इसे जुड़ने से मना कर दिया। तो दोस्तों, ऐसे में सवाल अब ये है कि भारत ठहरा China का एक दुश्मन देश, तो China क्यों चाहता है कि Bharat Belt and Road Initiative में जुड़े और इससे China को क्या फायदा होगा? और अगर Bharat Belt and Road Initiative को अपोज करता है तो इससे China को क्या नुकसान हो सकता है और भारत कैसे China के ये मंसूबे को ध्वस्त कर सकता है? तो दोस्तों, सबसे पहले जानने का कोशिश करते हैं कि Belt and Road Initiative है क्या। ये असल में China के तरफ से बनाया गया एक connectivity project है, लेकिन ये connectivity project और इकोनॉमिक project से कम मिलिट्री project और China के जियोपॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बढ़ाने का project के तहत ही आगे बढ़ रहा है। China इस project का इस्तेमाल करते हुए आस पड़ोस के छोटे और कमजोर देशों को कर्ज के जाल में लपेटते हुए आगे बढ़ रहा है और उनके अंदर अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के साथ साथ मिलिट्री बेसेस हासिल करने का प्रयास कर रहा है। China Belt and Road Initiative में भारत को जोड़ के अपने इस प्रयास को और मजबूत करने के तरफ आगे बढ़ना चाहता है। पर सबको पता है कि भारत अगर Belt and Road Initiative में जुड़ भी जाए तो इससे China को ज्यादा कुछ फायदा नहीं होगा, लेकिन एक तरीके से देखे तो China का जो मंसूबा है उसे एक जस्टिफिकेशन मिलेगा। Belt and Road Initiative का ही एक मंसूबा CPEC के नाम पे China द्वारा Pakistan-Occupied-Jammu and Kashmir के ऊपर से गुजारा जा रहा है। और दोस्तों, ये एक ऐसा मंसूबा है जो India के सॉवरेंटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को वायलेट कर रहा है और China इसीलिए चाहता है कि India Belt and Road Initiative को सपोर्ट करे ताकि India का जो CPEC को लेके अपोज है वो भी न्यूट्रलाइज हो जाए। दूसरी तरफ इसके अलावा China का मंसूबा ये भी है कि Belt and Road Initiative के तहत China Indian Ocean के अंदर देशों को कर्जा देते हुए जिस तरीके से उनका जमीन को हथिया रहा है वो भी और आसान बन जाए, जबकि दूसरे तरफ भारत इन देशों को कर्ज के जाल से निकालने के लिए प्रयास चला रहा है और भारत अगर Belt and Road Initiative में जुड़ जाएगा तो ये प्रयास भी खत्म हो जाएगा। तीसरे तरफ अगर देखें तो China इससे भारत के अंदर अपना इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस को बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। आरसीईपी जैसे project में जहां पे एक तरफ China फेल हो चुका है, वहीं पे Belt and Road Initiative के द्वारा भारत को इकोनॉमिकली China के ऊपर डिपेंडेंट कराने का कोशिश किया जा रहा है। China भारत के बढ़ते हुए इकोनॉमिक दबदबे से पहले से ही परेशान है और China ये नहीं चाहता है कि आने वाले समय में ये इकोनॉमिक दबदबा इतना बढ़ जाए कि China के ऊपर हावी हो जाए। दोस्तों, इसके अलावा इंडियन ओशन के अंदर और दुनिया के अन्य हिस्से में कुछ ऐसे भी देश है जो इकोनॉमिकली China के ऊपर थोड़ा बहुत डिपेंडेंट है, लेकिन फिर भी भारत को एक होप की तरह देख रहे हैं और इसी वजह से ही Belt and Road Initiative को अपोज कर रहे हैं। और China चाहता है कि भारत अगर Belt and Road Initiative में जुड़ जाए तो इससे उन देशों का भी होप टूट जाएगा और China के Belt and Road Initiative को अपोज करने के लिए उनके पास और कोई नया मकसद नहीं रहेगा। दोस्तों, इसी तरीके से भारत जैसे बड़े इकोनॉमी को Belt and Road Initiative में जोड़ के China एक तीर से कई सारे शिकार करना चाहता है। पर अगर Bharat Belt and Road Initiative को अपोज करेगा तो भारत के साथ साथ कुछ और भी देश है जो इस प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर रखेगा। साथ में भारत इन देशों को मिला के आने वाले समय में अपना ही खुद का connectivity और इकोनॉमिक प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा सकेगा, जिनमें दुनिया के बड़े देश, खास करके यूरोप के देश, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान जैसे देश शामिल हो सकता है। दोस्तों, इससे आने वाले समय में Belt and Road Initiative को मज़बूत टक्कर मिलेगा और साथ में चाइना जिस तरीके का डेट ट्रैप के जाल को बिछाया है, उससे इन देशों को निकालना भी संभव हो पाएगा और आने वाले समय में आसानी से Belt and Road Initiative को काटते हुए चाइना के ये ड्रीम प्रोजेक्ट या फिर अपने इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस के साथ साथ मिलिट्री इन्फ्लुएंस बढ़ाने का प्रोजेक्ट को ध्वस्त किया जा सकेगा। ऑलरेडी India द्वारा चाइना के Belt and Road Initiative को इंडियन ओशन में कई हद तक काउंटर किया जा चुका है और अब India द्वारा फिर से एक बार Belt and Road में जुड़ने से मना करने के बाद चाइना के तिलमिलाहट आने वाले समय में और बढ़ सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।